नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही चटपटा और बहुत ही टेस्टी कम तेल में बनने वाला nashta. बहुत ही मज़ेदार nashta है ये nashta, झटपट बन के तैयार हो जाता है और आप इस नाश्ते को शाम की चाय के साथ सुबह के breakfast में या फिर लंच बॉक्स में भी ले जा सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पे नहीं है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। यहाँ पे मैंने एक कप सूजी ले ली है और उसी कप से एक कप दही ले लिया है। उसके बाद हम डालेंगे आधा कप पानी और इसे अच्छे से मिला देंगे। पानी की ज़रूरत होगी तो हम पानी को और डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से दही के साथ सूजी को मैंने अच्छे से मिला दिया है। पानी कम लग रहा है, थोड़ा सा पानी और डाल लेती हूँ और पानी डालने के बाद इस तरीके से मिला दे रही हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे सूजी और दही बहुत अच्छे से मिल गई है। अब मैं इसे ढक के पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दूंगी। तब तक करते हैं आगे का काम। यहाँ पे मैंने लिया है लहसुन और लहसुन ढेर सारा लेना है और दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ली है, ये कम तीखी होती है। इसे पीस लेंगे बिना पानी के। और यहाँ पे देखिए इसे मैंने पीस लिया है। अब इसे मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ और यहाँ पे जो हमारा बैटर है वो पहले से एकदम से फूल के तैयार हो गया है। अब मैं क्या करूँगी कि थोड़ा-थोड़ा बैटर अलग-अलग निकाल लेंगे, पर बैटर अभी भी थिक हो चुका था क्योंकि सूजी फूल चुकी थी, तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड किया है, दो चम्मच। अब हम मैं यहाँ पे एक चम्मच चीनी डाल रही हूँ और एक चम्मच में नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। चीनी और नमक डालने से ये nashta बहुत ही टेस्टी होता है, तो चीनी भी ज़रूर डालें। यहाँ पे देखिए जिसमें मैंने लहसुन और मिर्च पीस के रखी थी, दो चम्मच से तीन चम्मच मैंने उसमें निकाल दिया है। बाकी बैटर को मैंने आधा आधा दोनों जगह पे कर लिया है। अब ये जो बचा हुआ बैटर है उसमें मैंने डाल दिया है eno फ्रूट सॉल्ट। आप चाहें तो यहाँ पे बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। इसे मिला लेना है और इसे मिलाने के बाद आपको बिल्कुल रुकना नहीं है, बैटर बिल्कुल परफेक्ट फूल के तैयार है। एक केक टिन लेंगे और उसमें मैंने लगा लिया है थोड़ा सा ऑयल और ये बैटर डाल दिया है। इस तरीके से थोड़ा सा कर लेंगे ताकि बैटर एकदम बराबर बैठ जाए। यहाँ पे मैंने पानी रखा है गैस पे और ये बॉयल हो रहा है, स्टैंड लगा दिया है। इसके बाद मैं इसे ढक के पाँच मिनट के लिए इसी तरीके से पकने दूंगी। तब तक हम क्या करते हैं, ये जो लहसुन और मिर्च का पेस्ट है उसमें जो बैटर डाला है उसे हम अच्छे से इस तरीके से मिला लेते हैं। तो यहाँ पे बैटर को मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब हम डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा, यानी eno फ्रूट सॉल्ट डालें या बेकिंग सोडा, एक ही बात है, कुछ भी डाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये बैटर भी हमारा अच्छे से मिक्स होके तैयार है। आपको तभी eno फ्रूट सॉल्ट या सोडा डालना है जब आपको ये nashta बनाना हो। अब मैं क्या करूँगी कि चलती हूँ गैस के तरफ। यहाँ पे ढक्कन हटा लेंगे और देखेंगे तो ये nashta पाँच मिनट के बाद कुछ इस तरीके से पक चुका है। और ये जो, जो हमने लहसुन और मिर्च का बैटर तैयार किया था उसे हम इस तरीके से डालेंगे और फैला लेंगे। ये देखिए इस नाश्ते के ऊपर एक लेयर बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से मैंने फैला लिया है।
और बस इसे फैलाने के बाद भी मैं इसे ढक के पाँच मिनट तक इसी तरीके से पकने दूँगी। आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर बनाइएगा, मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। अब मैं इसे ढक देती हूँ और पाँच मिनट तक इस, इसी तरीके से पकने देती हूँ। तब तक हमने जो बैटर बचा के रखा है उसमें थोड़ा सा eno फ्रूट सॉल्ट डालेंगे और उसे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमें बैटर को तीन भाग में करना था तो हमने तीन भाग में करके रखा है और एक हिस्सा बैटर का बचा हुआ है, बस इसे ही अब हमें यूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने eno फ्रूट सॉल्ट डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे गैस पे देखिए हमने जो नाश्ता रख रखा था वो अच्छे से पक चुका है पाँच मिनट के बाद और मैं इसके ऊपर से ये वाला जो हिस्सा है बैटर का वो डाल देती हूँ। तो ये देखिए बैटर डाल दिया है और बहुत अच्छे से बैटर को चारों तरफ फैला लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, और अब इसे ढक के मैं कम से कम 10 मिनट तक इसी तरीके से पकने दूंगी। तो यहाँ पे देखिए 10 मिनट के बाद मैंने चेक कर लिया है और आप देख पा रहे होंगे एकदम क्लीन निकली है हमारी टूथपिक। तो बस हमारा नाश्ता बन के परफेक्ट तैयार है। मैं इसे निकाल लेती हूँ और इसे ठंडा होने देती हूँ। पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद मैं इस तरीके से साइडों से छुड़ा लूँगी नाश्ते को, यानी जो चपका होगा वो निकल जाएगा और उसके बाद हम इस तरीके से कट कर लेंगे। तो फटाफट इस नाश्ते को कट कर लेते हैं। देखने में बहुत ही लाजवाब और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से नाश्ते को कट कर लिया है। आप अपने मनपसंद शेप में नाश्ते को कट कर सकते हैं। ये देखिए, और अब नाश्ते को कट करने के बाद एक साइड में रखते हैं और करते हैं आगे का काम। तो यहाँ पे मैंने रखा है तड़का पैन और इसमें डाल देंगे ऑयल। मैंने वन टेबल स्पून ऑयल डाला है और उसे बहुत अच्छे से गर्म करने के बाद मैंने वन टीस्पून सरसों डाल दी है, यानी तड़के वाली राई डाली है। उसके बाद वन टीस्पून जीरा डाला है, साबुत जीरा। और इन दोनों को चटकने के बाद मैंने बारह से तेरह करी लीव्स के पत्ते डाल दिए हैं। बस तड़का हमारा तैयार है, इसे चला लेंगे और ये जो मैंने कट करके नाश्ता रखा है उसके ऊपर से तड़के को इस तरीके से डाल देंगे। बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इस तड़के का, तो इस तड़के को बिल्कुल स्किप ना करें, ज़रूर लगाएं इस रेसिपी में ऊपर से तड़का। तो ये देखिए यहाँ पे तड़का लगा दिया है, अच्छे से फैला देंगे इसे। ये देखिए लाजवाब सी रेसिपी है और बनाने में सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगता है। 10 से 15 मिनट में बनके रेसिपी तैयार हो जाती है। और आप एक बार बनाएंगे तो मुझे यकीन है कि हफ्ते में तीन से चार बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बना के खाएंगे। तड़का लगाने के बाद मैं ऊपर से बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से। आपको इस रेसिपी के साथ किसी तरीके की चटनी की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप में बहुत ही टेस्टी होती है। अब हम इस तरीके से इसे निकाल लेंगे। कट तो हमने पहले ही कर लिया था। ये देखिए लाजवाब सा कलर है और बहुत डिलीशियस सी रेसिपी हमारी तैयार हो गई है। ये देखिए, और जो मैंने इसमें चीनी, दही, नमक वगैरह डाला है उसका खट्टा मीठा टेस्ट इसका स्वाद और भी बढ़ा देता है। ये देखिए इस तरीके से हम सारे नाश्ते को निकाल लेंगे और इसे सर्व कर लेंगे।
और यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है चटपटा सा nasta और बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनके तैयार हुआ है ये nasta. मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।